नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में मिशन फार विजन विजय में है आप सबका प्यार दुलार आशिरबात हमेशा मिलता रहता है आगे भी ऐसे बढ़ाये रहें और प्रयास करें कि अपने मित्रों को भी सेर करवाएं और सब्सक्राइब करवाएं आप लोग के सहयोग से मेरा मनोबल बढ़ता है और मैं बहुत ही अच्छा महसुस करता हूँ मित्रों आज का भी से है कि अपनी मन की करें और सांती से रहें और अपने दिल की बात को माने नमस्कार साथियों जब आप कुछ करना चाहते हैं जब कुछ आप अच्छा करने के लिए सोच रहे हैं तमाम तरीके की बदाया दिये आप किसी से प्यार करते हैं आप किसी से दुलार करते हैं आप किसी से जलन करते हैं आप किसी से टसन करते हैं तो जब आप ज़्यादा प्यार करते हैं तब भी आपको बहुत लोग अच्छा नहीं समझते हैं वो लोग यहीं समझते हैं कि आपका स्वार्थ है उस प्यार और महबत में जब आप किसी से जलन करते हैं, बिरोध करते हैं तब भी आपको कुछ लोग अच्छाने समझते हैं वो फिर यही सोचते हैं कि अच्छा आदमी नहीं है तो आप जो भी करेंगे अप अच्छा करें तो लोगों को अच्छा नहीं लगेगा इसलिए मेरा ये कहना है कि आप सब अपनी मन की बात सुने और स्वस्थ होके सांत होके अपने काम में लग जाए इधार उधार की बाते करना ठीक और उचित नहीं है एक अस्थान एक घोड़ा जो है एक पुत्र कहीं जा रहा था अपने घोड़े को लेकर उसके साथ उसके पिता बुजुर्ग थे वो भी जा रहे थे घोड़ा चल रहा था पुत्र ने कहा कि पिता जी आप घोड़े पर बैठ जाए वरना आप ठक जाएंगे और रास्ता लंबा है पिता ने सीवकार किया और घोड़े पर सवार हो गया अभी कुछ ही दूर पर साथ ही चला था तो लोगों ने देखा कि घोड़ा पे बुढ़ा पिता बैठा हुआ है अराम से चल रहा है और उसका लड़का पैदल चल रहा है घोड़े को खीचता हुआ तो लोगों ने कहा कि कैसा तू पिता है रहे बच्चा पैदल चल रहा है और तुमको सरम तक नहीं आ रही है तुम घोड़े पर बैठके मजे ले रहे हो क्या सोच है तुमारी पिता को बुरा लगा पिता घोड़े से उतरा और कहा बेटा तुम ठक गया हो घोड़े पर तुम चढ़ जाओ बेटा ने कहा नहीं पापा आप बुजुर्ग हैं कहा नहीं नहीं तुम भी ठके होगे तुम चड़ जाओ पिता ने जवरजस्ती किया मनुवल किया और बेटा ने बात को सिकार किया घोड़े पर चढ़ गया और फिर पिता ने घोड़े की नाल पकड़ के खीचे पुत्र बैठा घोड़े पर कुछ दूरी पर गया फिर पिछले जैसे ही लोगों ने तोका ओका कितने नर्दई रेकती हो भाई क्या पुत्र हो अपना धार्म के रक्षा तुम नहीं कर पाते हो नौजवान इवा होकर घोड़े पर बैठ कर मज़े ले रहे हो क्या जमाना आड़ जा है क्या आपकी सोच है पुत्र को बहुत अच्छा नहीं लगा घोड़े पर से पुत्र उतर गया और उतरने के बाद पिता पुत्र दोनो घोड़े के आगे आगे रसी पकड़ के खीच रहे है चल रहा है घोड़ा खाली घोड़ा चल रहा है थोड़ी दूर पाओर गए फिर वही सोच वाले लोग मिले और फिर जानते हैं क्या बोले अरे दोनो बेकूफ हो घोड़ा खाली है और दोनो घोड़ों को खीच रहे हो अब यही सोच है घोड़े पर बैठे तो बुरा घोड़े पर ना बैठे तो बुरा घोड़ा खाली रखे तो बुरा कहने का मतलब यह है कि जो आपका मन स्वस्त रूप से सही निड़े ले उसको आप सिवकार करे उसको ही आप समझे अन्य था लोगों की काम तोकना है रोकना है लोगों की सोच अच्छी नहीं बन सकती है इसलिए मन को सौश्त रखे जुरक्षित रखे और आगे बढ़े और कांफिडेंस के साथ अपनी पूरी छंता के साथ किसी भी काम के लिए समर्पित रही है बाकी का मेरे मन में एक ख्याल आया कि आप सब से यह बात सेयर करूँ और आप लोग कमेंट भी करते रही है प्रयास करिए कि अगर मैं अच्छा बोल पाता हूँ या कोसिस कर रहा हूँ तो एक बार आप लोग हमारा वीडियो सेयर करवा दिजे सब्सक्राइब करवा दिजे बस और क्या जै माता दिये जै स्री किष्णा रादे रादे